हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। साल का आखिरी चंद्र ग्रहण कितने से कितने बजे तक रहेगा, भारत में दिखेगा या नहीं, शहर शहर अनुसार ग्रहण की टाइमिंग जानते हैं संपूर्ण जानकारी। साल का आखिरी चंद्र ग्रहण 18 सितंबर 2024 को पितृपक्ष के पहले श्राद्ध के दिन लगने जा रहा है। ये ग्रहण करीब चार घंटे तक लगा रहेगा। इसका सूतक काल ग्रहण लगने के 9 घंटे पहले से शुरू हो जाएगा। बता दें, किसी भी ग्रहण के लगने से पहले उसका सूतक काल शुरू हो जाता है। धार्मिक मान्यताओं अनुसार ग्रहण की तरह ही सूतक की अवधि भी अशुभ मानी जाती है। इस दौरान किसी भी तरह के शुभ कार्य नहीं किए जाते। इतना ही नहीं, इस दौरान मंदिरों के कपाट तक बंद कर दिए जाते हैं। चलिए जानते हैं 18 सितंबर 2024 के चंद्र ग्रहण का समय क्या रहेगा और इसका सूतक काल कब से शुरू होगा। अगर बात करें ग्रहण की टाइमिंग, सुबह छह बज के बारह मिनट पर शुरू होगा जो कि दस बज के चालीस मिनट पर समाप्त होगा। सूतक कब से लगेगा? सूतक रात्रि नौ बज के बारह मिनट पर शुरू हो चुका है। अब जानते हैं शहर शहर के अनुसार ग्रहण की टाइमिंग। 18 सितंबर 2024 को नोएडा में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को जम्मू में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को मुंबई में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को पटना में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को लखनऊ में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को नई दिल्ली में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को कानपुर में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को लखनऊ में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को गुरुग्राम में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को पंचकुला में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को पटना में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को जयपुर में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को हिमाचल में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को मध्य प्रदेश में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। 18 सितंबर 2024 को झारखंड में चंद्र ग्रहण सुबह शून्य छह बजकर बारह मिनट से लेकिन सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा।